स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते है आज का प्रश्ण हाल ही में कौनसा देश प्रशांत महासागर में 54,000 तन परमानू सैंत्र का दूशित कचरा बहाएगा A. UAE B. South Africa C. Rus D. Japan Answer D. Japan Explanation जापान के फुकुशिमा परमानू उर्जा सैंत के संचालक Tokyo Electric Power Company टेप को ने वितव वर्ष 2024 में सैंत से लगबग 54,600 तन परमानू दूशित पानी को समुद्र में छोड़ने की योजना बनाई है रिपोर्ट के अनुसार इसे 1 अप्रेल 2024 से शुरू कर 31 मार्च 2025 तक साथ चरणों में प्रशान्थ महासागर में छोड़े जाने की योजना है अगला प्राश्न सरसथवी अखिल भारतिय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा A. वारानसी B. जैपुर C. लखनो D. पटना C. लखनो 12 फर्वरी से 16 फर्वरी 2024 तक लखनों में सरसथवी अखिल भारतिय पुलिस ड्यूटी मीट A. IPDM का आयोजन किया जाएगा इस बार इस मीट की मेजबानी वेलवेर सुरक्षा बल आरपी एफ द्वारा किया जाएगा A. IPDM की केंद्रिय समन्वय समिती ने इस कार्यक्रम की जिम्मेदारी आरपी एफ को सोपी है अगला प्राश Indian Coast Guard Day प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है A. 30 जन्वरी B. 31 जन्वरी C. 1 फर्वरी D. 2 फर्वरी Answer C. 1 फर्वरी Explanation भारत में Indian Coast Guard Day यानी भारतिय तटरक्षक दिवस प्रतिवर्ष एक फर्वरी को मनाया जाता है इस दिवस के मनाया जाने का उद्देश तटरक्षक बलके महत्व के बारे में जागरूपता फैलाना है 18 अगस्त 1978 को इस दिवस को मनाया जाने की घोशना की गई थी भारतिय तटरक्षक बलकी स्थापना एक फर्वरी 1977 को की गई थी अगला प्राशन भारत सरकार ने हाल ही में किस एरपोर्ट को इंटरनेशनल एरपोर्ट का दरजा दिया है A. सूरत हवाई अड़्दा B. जोरहाट हवाई अड़्दा C. बिर्सा मुंडा हवाई अड़्दा D. डिब्रूगर हवाई अड़्दा A. सूरत हवाई अड़्दा एक्स्प्लेनेशन इस राज्य सरकार ने जंजाती आबादी का समर्थन करने के लिए LABHA योजना शुरू करने की घोशना की है A. चत्तीजगर B. पुलिसा C. पश्चिम बंगाल D. जारखन Answer B. पुलिसा Explanation B. पुलिसा में लगभग एक करोण आदिवासियों के विकास और सशक्तिकरंग की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम में मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के नित्रित्ववाली राज्य सरकार ने लाब योजना शुरू करने की मंजूरी दे दी है LABHA लगू बांग जात्या द्रब्यकराय का संक्षिप्त रूप है लगू वन उपज MFP के लिए सो प्रतिशत राज्य वितर पोशित नियूनतम समर्थन मूल्य MSP है